शादी की अटकलों के बीच अस्पताल पहुंचे अर्जुन कपूर और मलाईका अरोड़ा, क्या है इसकी वज़ें? इन दिनों अर्जुन कपूर और मलाईका अरोड़ा की शादी की खबरों को लेकर बाजार गर्म है मलाईका ने करण जहर के शोग उफी विद हैं में अर्जुन के साथ अपनी रिलेशनशिप को कंफर्म करते हुए कहा था कि मुझे अर्जुन पसंद है इस तरह से या फिर उस तरह से हाल में अर्जुन मलाइका को मुंबई के एक अस्पताल के बाहर स्पोर्ट किया गया जिसको लेकर अब कई सवाल उठ गए हैं पार्टियों से लेकर डिनर डिट तक हर जगय हर्जुन कपूर और मलाइका अरोड़ा को साथ में स्पोर्ट किया जाता है हाला कि शुक्रवार को इस जोड़ेक को एक अस्मानिय जगयत देखा गया अर्जुन मलाइका लीलावती अस्पताल पहुँचे थे जहां उन्हें मीडिया के कैमरों ने केट कर लिया कैजुल और कमफर लोग में दोनों स्टार्स को अस्पताल में इंट्री करते देखा गया सीधे अस्पताल तक पहुचने की बज़ा आया वो दूसरी तरफ गाड़ी रोक कर सड़क पार कर अस्पताल गए हाला कि इस बात का अब तक पता नहीं जल पाया है कि आखिर दोनों अस्पताल क्यों गए थे हाल ही मलाइका ने एक बार फिर कुछ ऐसा पोस्ट किया जिसकी काफी चर्चा हो रही है अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर मलाइका ने लिखा कि करीबी व्यक्ती एक ऐसा इंसान जिससे आप मिलने के साथ ही एक कनेक्शन महसूस कर रही हो ऐसा गहरा connection इससे पहले आपने कभी महसूस नहीं किया है समय के साथ ये लगा हो और गहरा होता चला गया मलाइका ने आगे लिखा कि आपको ये अहसास होने लगता है कि कोई है जिसे आप सबसे ज्यादा चाहते हैं आपका करीबी हमेशा हर लेवल पर आपको बेहतर तरीके से समझता है जो आपको शान्ती, सुकून और आपके चारों और खुशियां बिखेर देता है मलाइका ने अपने पोस्ट में किसी का नाम तो नहीं लिखा लेकिन माना जा रहा है वो जिस करीबी की बात कर रही है वो अरजुन कबूर ही है